22 जनवरी को भगवान राम जो बाहर हैं, टेंट में हैं, वो प्राण प्रतिष्ठा उनका हो रहा है, वो घर में पहुँच रहे हैं। इसको लेकर देश भर में देश जो दो भाग में बट गया है, एक राम के विरोधी लोग हैं और एक राम के पक्ष के लोग हैं, लेकिन हमारे साथ मौजूद हैं राम को मानने वालों में एक और बिहार के बड़े राजनीतिक परिवार में इनका जन्म हुआ है डॉक्टर संजीव, Nitish Kumar के बेहद करीबी हैं। सर, दो धारा में बच बट गया है आपका जेडीयू राम के विरोध नहीं कर रहा है, जबकि दूसरे दल के लोग लगातार भगवान राम का जो प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है उसका विरोध कर रहे हैं, क्या कहेंगे उनको आप?
देखिए, हमारी पार्टी जनता दल यू, हमारे नेता Nitish Kumar हर धर्म का सम्मान करते हैं, हर धर्म के लोगों का सम्मान करते हैं, हर जाति के लोगों का सम्मान करते हैं और विकास भी जो करते हैं हर धर्म के और हर जाति के जो अंतिम पायदान पे लोग हैं वहाँ तक पहुँचे, वैसा विकास बिहार में किए हैं। उनका उद्देश्य साफ है। तो हम अपने नेता Nitish Kumar जी के विचारधारा पे चलते हैं और हमें कोई दिक्कत नहीं है, कहीं मंदिर बने कहीं मस्जिद बने, इससे कोई अंतर नहीं पड़ता है। धर्म को राजनीति से अलग रखना चाहिए।
आपके मुख्यमंत्री सुशासन बाबू के रूप में जाने जाते हैं, सत्रह वर्ष का कार्यकाल रहा है, आपकी पार्टी लगातार प्रधानमंत्री पद की मांग कर रही है, क्या कहेंगे इस पर आप?
हम्म। देखिए, पार्टी के अधिकृत मानी जनता चाहती है, बिहार की जनता के लिए बहुत बड़ी बात होगी कि Nitish Kumar प्रधानमंत्री बने। मैं भी चाहता हूं कि भाई इनमें काबिलियत है, ये प्रधानमंत्री बने। और लेकिन ये सब तो चुनाव के बाद होगा, कौन बनेंगे नहीं बनेंगे, लेकिन हम लोगों की इच्छा है, हमारे पार्टी की इच्छा है, कार्यकर्ताओं की इच्छा है कि Nitish Kumar प्रधानमंत्री बने।
आप एक डॉक्टर हैं, बड़े तेज तर्रार डॉक्टर माने जाते हैं, आपके परिवार में बहुत सारे डॉक्टर हैं। हम पॉलिटिकल सवाल आपसे नहीं कर रहे हैं। Rammandir में जो प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है इसको लेकर कांग्रेस ने साफ इनकार कर दिया है, कांग्रेस पर क्या कुछ जवाब देंगे, बोलेंगे?
देखिए, उनका क्या विचारधारा है, हमारा विचारधारा ये नहीं है जो कांग्रेस का है। क्यों मना किए, इनकार किए, आप उनसे बेहतर जाने, लेकिन हमें खुशी है कि Rammandir सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद बन रहा है। सारे हिंदू खुश हैं भारत के, अल-, अलग धर्म के लोग भी खुश हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये बहुत दिनों से था कि वो जब एक्चुअल राम जन्मभूमि वो है तो वहाँ Rammandir बनना चाहिए और बन रहा है। तो बहुत खुशी की लहर है हिंदुओं में और इसको गलत तरीके से कुछ नहीं देखना चाहिए। और मैं चाहता हूँ कि भाई कोई किसी भी धर्म का रहे और उस किसी धर्म का विरोध नहीं करना चाहिए।
नीतीश जी को अगर जैसे संयोजक बनाने की बात चले, लेकिन आपकी पार्टी के जो बड़े-बड़े मंत्री हैं वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री से समझौता नहीं होगा, प्रधानमंत्री का पद चाहिए 2024 में मोदी को हराने के लिए, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, आप तो देख ही चुके हैं कि नि-, Nitish Kumar जैसा ईमानदार नेता, ऐसा मुख्यमंत्री शायद ही इनफैक्ट पूरे भारत में कोई होंगे, एक दो होंगे तो अलग बात है, लेकिन बिहार की बात देखेंगे, श्री कृष्ण सिंह के बाद जितना विकास बिहार में हुआ है Nitish Kumar द्वारा किया गया है। और ये हम लोग चाहते भी हैं कि एकदम जब इनको आप प्रोजेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि हर तरह का वोट जो कांग्रेस को नहीं मिलेगा वो भी इनके नाम पे जुड़ जाएगा।
तो आप सुन रहे थे डॉक्टर संजीव को, इन्होंने भी साफ कर दिया कि Nitish Kumar प्रधानमंत्री के लिए सबसे बेहतर उम्मीदवार हैं। अगर प्राइम मिनिस्टर मोदी को हराना है तो नीतीश को प्रधानमंत्री का दावेदार इंडिया गठबंधन को घोषित करना होगा, प्रधानमंत्री घोषित करना होगा। और भगवान राम पर भी बड़ी बात है डॉक्टर संजीव ने कह दी है। हमारे सहयोगी सन्नी कुमार मिश्रा के साथ कौशलेंद्र पटना से।